हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha, Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम पके हुए लाल टमाटर से बहुत ही चटपटी और टेस्टी सी रेसिपी बनाएँगे, जो कि आपको बहुत पसंद आएगी। आप कभी भी इसे झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो पके हुए लाल टमाटर लिए हुए हैं। टमाटर थोड़े से बड़े साइज़ के हैं। ये देखिए, दोनों को ऐसे हम मिक्सी के जार में काट के डालेंगे। दो हरी मिर्च को ऐसे तोड़ के डाला हुआ है, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से पीस के तैयार कर लेंगे। तो एकदम फाइन पेस्ट इसका तैयार करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसे हमने एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया हुआ है। थोड़ा सा नमक डालेंगे, एक छोटी चम्मच की जितना अजवाइन डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच डालेंगे तेल। तो आप कोई भी ऑयल इसमें डाल सकते हैं। अब हमने यहाँ पर गेहूँ का आटा लिया हुआ है। ऐसे हम इसमें थोड़ा थोड़ा आटा डाल करके मिक्स करेंगे। हमें इसका जो डो है इसी तरह से लगाना है। ये देखिए, इसे ऐसे अच्छे से मिक्स करते जाएँगे और ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें गेहूँ का आटा डालते जाएँगे। हमें इसके लिए सेमी सॉफ्ट डो तैयार करना है। डो को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखना है। तो ये देखिए, पूरा आटा मैंने इसमें इस तरह से डाल के बाइंड कर लिया हुआ है। अगर आपको ज़रूरत लगती है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम ढक के छोड़ देंगे। तब तक एक कटोरी में मैंने एक बड़ा चम्मच के जितना देसी घी लिया हुआ है। घी को हल्का सा मेल्ट कर लेंगे क्योंकि विंटर सीजन में जो घी है वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है, जम सा जाता है। तो देखिए मैंने हल्का सा मेल्ट किया हुआ है। एक चम्मच भर के हम इसमें ग्रेट किया हुआ लहसुन डालेंगे। तो लहसुन को ऐसे बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लीजिए। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा नमक डाला हुआ है। थोड़ा सा डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इन सारी चीज़ों को हम ऐसे इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरीके का हमें एकदम पेस्ट जैसा इसे तैयार कर लेना है। इसी से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब जो हमारा आटा है वो भी अच्छे से सेट हो गया है। 10-15 मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया था। एक बार फिर से हम इसे अच्छे से मसल करके चिकना कर लेंगे। अब हम इसकी मीडियम साइज़ की ऐसे बॉल्स तोड़ लेंगे। तो जितने बड़े पराठे आप बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से आप इसकी लोई कट करें। तो देखिए मैंने मीडियम रखा हुआ है। एक लोई हमने ली हुई है और इसे हम पहले ऐसे हल्का सा रोल करेंगे। रोल करने के बाद हम इसे सूखे आटे में ऐसे कोट कर लेंगे और हमें इसे एकदम पतला बेल के तैयार करना है। तो बस बेलन की सहायता से हम इसे एकदम पतला बेल के तैयार कर लेंगे। जैसे कि हम नॉर्मल रोटी वगैरह बनाते हैं उससे थोड़ा सा पतला बेलेंगे। अब जो हमने ये घी वाला मसाला बना के तैयार किया था उसे हमें पूरे रोटी के ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देना है। तो ये देखिए अच्छे से फैला दीजिए, पूरे बिल्कुल किनारे तक इसे अच्छे से फैलाना है। आप देख सकते हैं मैंने इसे किस तरह से फैलाया हुआ है। ऐसे हम इसे फोल्ड करेंगे, पहले दोनों तरफ से हल्का सा फोल्ड करेंगे और बीच में हल्का सा दबा देंगे, जिससे ये आपस में अच्छे से जुड़ जाएगा। अब इस तरह से हम इसे फोल्ड करेंगे और एक पॉकेट जैसा बना लेंगे। तो देखिए अच्छे से चिपका दीजिए। अब दोबारा से फिर से हम इसे सूखे आटे में कोट करेंगे और इसे बेल लेंगे। तो ऐसे हमें इसे चौकोरी बेलना है, तो ऐसे घुमा घुमा के हल्का सा इसे बेल लीजिए। ध्यान रखिए हम इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। आप चाहें तो इसी तरह से तिकोना पराठा भी बना सकते हैं या चाहें तो गोल भी बना सकते हैं। तो जैसे आपको इजी लगे वैसे बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसे बेल के तैयार कर लिया हुआ है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस, जिसके लिए गैस में हमने एक तवे में इसे डाल दिया हुआ है। जब एक साइड से हल्का सा पक जाएगा तो हम इसे टर्न कर देंगे और इसमें हम घी लगा देंगे। आप घी की जगह ऑयल भी लगा सकते हैं। ये देखिए अच्छे से लगाना है ताकि हमारा जो ये नाश्ता है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने, साथ ही इसके अंदर जो मसाला लगा है उससे इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा। तो दूसरी तरफ भी हम पलट के ऐसे लगा देंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से लेयर इसकी खुल रही है। तो ऐसे हल्के से दबाते हुए इसे सेकना है ताकि जो ब्राउन स्पॉट है वो पूरे पराठे में अच्छे से आ जाए। तो ऐसे दो से तीन बार इसे पलट पलट करके सेक लीजिए। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही टेस्टी ये टमाटर का नाश्ता यानी कि टमाटर का जो पराठा है वो बन के तैयार है। आप देख सकते हैं देखने में ये जितना टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। आप इसे चाय या चटनी के साथ एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।